महराष्ट के पर्भणी जिले का फरजी शिक्षक घोटाला कांड इन दुनों देश में खासी चर्चा में है महराष्ट सरकार जोरा शिक्षकों की भरती पर रोक लगाने के बाब जूद भी पर्भणी जिले के पांच शिक्षक अधिकारी और विचोलियों ने मिलकर सेक्षकों की फरजी भरती की और साथ गाट के साथ करोड़ों रुपे के खेल खेल लिया है मज़दार बात तो यह है कि दो बार जाच होने के बाद भी अभी तक दोशी अधिकारियों पर कोई भी कारवाई नहीं की गई है महराष्ट के परभड़ी जिले का फर्जी सिक्षक भरती गोडाला कांट सिक्षा अधिकारी और करमचारियों की साथ गाट महराष्ट सरकार के नियमों के खलाफ सिक्षक नियुक्ती सरकारी नियमों को ताक पर अकर की गई सेग्डो सहाइक सिक्षक उति भरती महराष्ट के परभड़ी जिले का सिक्षक फर्जी भरती गोडाला कांट इंदों काफी चर्चा में है पर्बणी जिले में इस घोटाले दौरा सिक्षकों की फर्जी भरती की गई जिसमें पाँच सिक्षा अधिकारी दोशी पाए गए साथ में सिक्षा उपसंचालक जास समीती दौरा की गई तहगीकात में कुछ दस्ताविजू के साथ चेडका निमी की गई इस घोटाले में सरकारी नियमों को ताक पर रखकर सेकड़ों सिक्षकों की फर्जी भरती की गई इस घोटाले में विचली ने करोड़ रुपे का लेंदेन किया वरतमाने महराश्चे सरकार में सरकारी नियमों के अमसार सिक्षकों की नियुक्ती बंद है इसके बावजूद भी सरकारी नियमों को ताक पर रखकर परभणी जिले के सिक्षण अधिकारी मुख्यालों के अध्यापकों में साजिश कर सेग्रो सिक्षण को की अपाइंटमेंट की इसमें करोड़ रुपए सिक्षण अधिकारी, करमचारिय और बिचोलियों ने बनाए आपकी जनकारी लिए बतादें कि सिक्षण भरती पर महराश्च सरकार ने रोक लगा रखी है इसके बावजूद अधिकारियों ने साट गाट के साथ करोड़ रुपए का खेल कर दिया सन 2012 से अभी तक के नियुक्त सिक्षण अधिकारी बियार कुणगीर, अशोक आठवले, विठल बुसारे, शिरिमती बंदना बाहुल और विदमान सिक्षण अधिकारी आशागरोड इनके कारकाल में होई सिक्षण कोई भरती का ये फर्जी कार्ड सामने आया है जिले के कई निजी सिक्षण संस्थाओं में इन पांच सिक्षण कों की करतूतों का खुलासा हुआ इस फर्जी भरती में सरकारी दस्तावजों के साथ छेड़कानी भी की गई जिसकी जानकारी हाथ लगी है चार्च कमिट्टी की ओर से दो बार जाज की गई मगर कारवाही को लेकर अभी तक सिक्षण आज़कारी पर कोई धोस कारवाही नहीं की गई है इस मुद्धे बर हमारे प्रतिमिली भ्यभूक शेख ने शिकायत करता इस्थानी लोगों से संपर कर और प्रतिमिली से एमकेन नियूस के लिब आचीद की परवनी जिले में जो भोगस शिक्षण नियूपती को लेकर जो घोटाला हुआ है करोलों को खोटाला तता करती में चल रहा है ही चर्चा चल रही है पुरे महारतर के अंदर परवनी जिला शिक्षण नियूबाग खोटाला है परवनी को भूटाला है अहीं कि जिला महारतर में प्रस्फढ हुआ है इसे जहले में बहुत सारे NGO ने समाज मात्ये में बहुत सारे परशासन को तकरार किये हैं, मतराले को तकरार किये हैं और अभी हमारे साथ महारकी जिनता पढ़ती है लुआ मोर्चा के उपध्यक से मिला जोंगरी से, उन्होंने भी इस मुद्दे को लेकर उठाया है मैंने ठेक निवेदन दिया है मेरे ब्जिप के लेटर पार पड़ परवनी के जिल्ला परशेत के जो शिक्षेन आधिकारी है, वो शिक्षेन ईबाग है उन्होंने जो शिक्षेन भर्ती कीए, वो बोगस है क्योंकि आभी तक महाराष्टे में कौन्सी ही भर्ती निकली नहीं है चिक्षें भर्ती इबाग में आगर नहीं निकली पिर भी उन्होंने बहुत सिक्षख्षक आधिकारी में से दो आधिकारी में से दो आधिकारी में से ओनारी जो ऊंगैना तो मेरा एकिना है इन्युवेडं के मामनेρα से बार मांपिन दैंसे मेर थूल यह ख гру्प्रम को इसे हुए पर कलतीक करा के हैं सी आधिकारी शे志ा मुत्तskin के यहांAudi Me सरकार को कि भई हम ये निविदन दे रहे हैं कि शिक्षय निभाग शिक्षय ने एक मंदीर होता है और उस मंदीर में देवता अधिकारी लोग होते हैं सिक्षेक होते हैं अगर उन लोगों को अगर गवान इद्यार्तियों के साथ ऐसा अन्याय करते हैं जो लोग पैसा ले द उसलिए अपना महाराश्ट और अपना जिल्ला पढ़ाई के बारे में पीचे रही जाएगा तो मेरा एक कायना है आप आपके मतलब के खातीर आपके स्वार्ट के खातीर इन बढ़ियारतों का इस देश के भर्यशेयों का इस परवनी जिल्ले के भहिशिएव का नास कर रहे हो की यह कर रिठतों है तो मुझे आधिकारी के उपर महराश्टे के उपमुके मंत्री उपमुक्य मंत्री मुक्य मंत्री और शिक्षिन मंत्री मैं इन तीनों मंत्रियों को मैं निवेदन करता हूँ कि यह शिक्षिन इभाग के जो अधिकारी करप्ट है जो अधिकारों ने शिक्षिन भरती बोगस की है उनको तुरंत कारवाई करके कायम शोरपी सस्पिल क मैं चाहता हूं कि आधिकारी लोग यह प्रेश्ट होते हुए भी उनकर जो कलम लगाये हुए है जो काईदे से उन्होंने कारवाई हुए वो कारवाई से अभी तक आधिकारी लोगों को कुछ भी नहीं हुआ है ना वो अटक हुए है और ना उनका कोई कुछ बालवाका क्योंकि उन्होंने अधिकारी लोगों से कुछ ले देखे उनको छोड़ दिया कि क्या ऐसा मुझे लग रहा है मगर मैं आपको पुरे परवनी जिल्य को वचन देता हूँ कि मैं मेरे माध्यम से परवनी के तरब से और सरे सिक्सेन इजारतियों के तरब से और परवनी के सब के लोगों के तरब से मैं मंत्री लोगों को जाके खुद ये निवदन देने वाला हूँ और रुपने वाला नहीं हूँ जब तक ये करप्त आधिकारी यहां से नहीं निकल जाते तब तक मैं चुट नहीं बेटूँगा मैं अभी अभी परवनी जिले के जो भी फरजी सिप्षक भरती हुई है उस भरती के जरिये निवदन दिया है खलेक टाफिस को और दिला परशत को मैंने निवदन दिया है इस बरती में जो करोडों पर गबन हुआ है उस गबन करने वाले जो भी अधिकारी है उनको बचाया जा रहा है और ये मामला हमने मुख्यमंत्री तक भिज दिया है लेकिन देखते हैं मानिय मुख्यमंत्री जी क्या करते है ये थे हमारे साथ नाशनल अम्बेड कर कॉंग्रेस के प्रदेशात्यक्षिर नामद्यो दिपके सर्थ और ये बता दी कि हम जब सुभा से यहां पर इस बारे में यहां के शिक्षे नादिकारी से संपर करने की जब पोशिश कर रहे हैं तो उनोंने उनका नाम ने बतोंग हैं कि यह इन पर जो आरोफ है उसकी प्रतिक्रिया देने को टाल रहे हैं कि यहां पर जो है तो जिस एक आदमी के तरफ से जो आटर निगाला गया उसको है तो भुज़ारे साब ने बीच में दलाली करने के थ्रोग वालों के थ्रोग उसको है तो तो तायम का बत का मानने तो दी दी अर मुझे जो है तो 15 मैने सी मेरी पगार बन्द है और यह सब शावी दोने के बाद हम से गाया गात है कि आपकी हरी ली जाएगी आज हम इस रिपोर्ट में इस कांड की पहले किष्ट आपको बता रहे हैं और शीघ्र ही इस कांड की दूसरी किष्ट भी आपको बताएंगे तब तक देखते रहें MKN News नमस्कार